जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों अवध विश्वविद्यालय अयोध्या के BEd 1st year के third paper educational technology and ICT। दोस्तों अब आपके क्लासेस रेगुलर बेसिस पे आएंगे, इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगे और सारी चीज़ें डे बाय डे हम उसको अब एग्जाम्स की प्रिपरेशन से शुरू करते हैं आपके क्लास को। तो आज पहला क्लास है थर्ड सब्जेक्ट्स के लिए और आपका थर्ड सब्जेक्ट क्या है अवध विश्वविद्यालय के BEd 1st year का Educational Technology and ICT। दूसरे शब्दों में इसको कहते हैं शैक्षिक तकनीकी एवं आईसीटी। आईसीटी का पूरा नाम है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी। ओके, तो इसका फर्स्ट यूनिट आज हम देखने वाले हैं। सिलेबस को देखेंगे, फिर हम उसके आंसर्स को देखेंगे। तो फर्स्ट यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, अगर आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएंगे, सिलेबस डाउनलोड करेंगे तो आपको मिलेगा कि आपके इस सब्जेक्ट का फर्स्ट यूनिट में टोटल आपको तीन पॉइंट पढ़ने हैं। तीसरे पॉइंट में पहला पॉइंट क्या है, Educational Technology मतलब शैक्षिक तकनीकी। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये और कई बार केवल इसी से सवाल पूछा जाता है। तो कंफर्म है कि एक सवाल तो आपको यहाँ पे पंद्रह नंबर में आना ही आना है। तो पहला आपका पॉइंट क्या था कि educational technology meaning, origin, concept and characteristics. तो इस तरीके से आपसे सवाल पूछे जाते हैं। जैसे कि इसमें, इसमें आपको क्या पढ़ना है, शैक्षिक तकनीकी का अवधारणा मतलब कॉन्सेप्ट क्या होता है शैक्षिक तकनीकी में, शैक्षिक तकनीकी कहते किसे हैं, शैक्षिक तकनीकी की विशेषताएं क्या हैं, शैक्षिक तकनीकी का उद्देश्य क्या है, शैक्षिक तकनीकी के क्षेत्र क्या हैं। दोस्तों यही आपको पढ़ना है Educational Technology में फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। और ये बहुत बार सवाल पूछा गया है आपसे। इस यूनिट का दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है बच्चों approaches of educational technology. Approaches का मतलब उपागम, ठीक है। आप शैक्षिक तकनीकी के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो शिक्षा के क्षेत्र में तकनीकियों का इस्तेमाल, दूसरे शब्दों में हम कहते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में वैज्ञानिक ज्ञान और सिद्धांतों का इस्तेमाल। और बहुत ही बेस्ट तरीके से अगर आपको लिखना हो तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में वैज्ञानिक ज्ञान एवं सिद्धांतों का प्रयोग करके शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने की प्रक्रिया शैक्षिक तकनीकी कहलाती है, ठीक है। तो जब आप ज्ञान और विज्ञान यूज करते हैं एजुकेशन में तो वो कई टाइप्स के होते हैं, कई तरीके से आप यूज कर सकते हैं, उसी को हम उपागम कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आप मोबाइल से पढ़ रहे हैं, टैबलेट से पढ़ रहे हैं, गैजेट से पढ़ रहे हैं, तो ये क्या है, एक हार्डवेयर डिवाइसेस हैं जिसके आप इस्तेमाल से आप पढ़ रहे हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है, जैसे कि मनोविज्ञान का इस्तेमाल, ठीक है, भौतिकी विज्ञान का इस्तेमाल, और दूसरा था मनोविज्ञान का इस्तेमाल। मनोविज्ञान के इस्तेमाल का मतलब कोई बच्चा अगर पढ़ने में कमजोर है, पढ़ने में मन नहीं लगा रहा है और आपको उससे पढ़वाना है, आपको आपकी कोशिश है कि वो बेहतर पढ़े, तो आप क्या करेंगे, कुछ साइकोलॉजी यूज करेंगे, उस बच्चे को मोटिवेट करेंगे, उसका फीडबैक लेंगे, उसे समझाने की कोशिश करेंगे, उसके कारण को जानेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे कई बार आपने देखा एक बच्चों की कॉपी पर अगर गुड मिल जाए तो वो खुश हो जाते हैं, उनका मन लगता है काम करने में। अगर बच्चे को थोड़ा सा रिवॉर्ड दे दिया जाए, कुछ इनाम दे दिया जाए, या फिर तारीफ कर दी जाए, या क्लासरूम में खड़ा करा के उसके लिए ताली बजवा दी जाए, तो उसे मोटिवेट करता है। ये सारी चीजें क्या है, मनोविज्ञान के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो पहला जो एग्जाम्पल था बच्चों, मोबाइल का इस्तेमाल, टेलीविजन का इस्तेमाल, रेडियो का इस्तेमाल।
जो भी चीज़ों का इस्तेमाल है वो हार्डवेयर पार्ट होते हैं। तो उपागम में भी तीन तरीके उपागम होते हैं। पहला हार्डवेयर अप्रोच, इसको कहते हैं हार्डवेयर उपागम, ठीक है, सॉरी कठोर उपागम, इसको हिंदी में कहते हैं कठोर उपागम, इंग्लिश में कहते हैं हार्डवेयर अप्रोच हिंदी में। दूसरा है आपका सॉफ्टवेयर अप्रोच, हिंदी में इसको कहते हैं कोमल उपागम, ठीक है। और तीसरा है बच्चों सिस्टम अप्रोच, यानी कि प्रणाली उपागम। और तीसरा जो है ना, इन दोनों के बीच की कड़ी है, एक ऐसा उपागम जो दोनों को साथ में लेकर चलता हो। आप टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, फिजिकल गैजेट्स का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, साथ ही साथ मनोविज्ञान का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इन चीजों को दोनों का इस्तेमाल करना थर्ड के अंतर्गत आता है, प्रणाली उपागम के अंतर्गत आता है। तो मैं आपको बस ये बता रहा था कि आपको पढ़ना क्या। तो पहला पॉइंट आपने Educational Technology के बारे में पढ़ना है, दूसरा आपको अप्रोचेस ऑफ Educational Technology यानी कि शैक्षिक तकनीकी के उपागम पढ़ना है, और तीसरा दोस्तों most important point types of, ये आपके यूनिवर्सिटी के सिलेबस से मैं बता रहा हूँ अवध विश्वविद्यालय के बच्चों के लिए। टाइप्स ऑफ Educational Technology, चार तरीके के आपके सिलेबस में Educational Technology के टाइप्स दिए गए हैं। पहला है टीचिंग टेक्नोलॉजी मतलब शिक्षण तकनीकी, ठीक है। दूसरा है बिहेवियरल टेक्नोलॉजी, व्यवहार तकनीकी। तीसरा है दोस्तों इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी, इंस्ट्रक्शनल की कैसे आप अनुदेशन तकनीक से पढ़ाएंगे। और चौथा है बच्चों इंस्ट्रक्शनल डिजाइन यानी कि अनुदेशन रूपरेखा। तो ये चार टाइप दिए गए हैं आपके सिलेबस में। कंप्लीट आपका BEd 1st year के थर्ड पेपर में फर्स्ट यूनिट में कंप्लीट यही तीन पॉइंट पढ़ना है। और यकीन मानिए इनमें से कोई भी दो पॉइंट अगर आप पढ़ लेते हैं, कोई भी दो पॉइंट, तो यकीन मानिए आपका कम से कम यहाँ पे दो सवाल तो शॉर्ट ए, सेक्शन ए में पूछेगा दो नंबर में, एक सवाल मतलब दो सवाल आपसे सेक्शन बी में भी पूछता है अथवा करके, तो कोई एक ही करना है। तो ये कंफर्म है कि एक सवाल शैक्षिक तकनीकी की अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, उद्देश्य, उद्देश्य और इनके क्षेत्र से आएंगे, कंफर्म आएगा। दूसरा आपका अनुदेशन तकनीकी कोई एक पूछ सकता है, चाहे अनुदेशन पूछ ले, व्यवहार पूछ ले, कोई एक पूछ सकता है, तो ये कंफर्म आना है। तो इन दोनों में से कोई एक करना है। और एक सवाल आपका सेक्शन सी में जरूर आता है इससे। तो पंद्रह आठ, पंद्रह पाँच बीस तीन तेईस और दो पच्चीस, पच्चीस नंबर के सवाल आपको कंफर्म आपके फर्स्ट यूनिट से मिलने हैं। यही सारी चीजें आपको पढ़ना है। तो दोस्तों हम एक काम करेंगे, एक वीडियो में तो पॉसिबल नहीं है, एक वीडियो तो एग्जाम के टाइम करेंगे, तो वन बाय वन करके, जैसे एक वीडियो में हम पहला पॉइंट देख लेंगे कि पहला पॉइंट में Educational Technology की मीनिंग, कॉन्सेप्ट, ये सारी चीजें क्या होती है। दूसरे वीडियो में हम अप्रोचेस को देखेंगे और तीसरे वीडियोस में टाइप्स को देखेंगे, क्योंकि नोट्स भी देना आपको बहुत जरूरी है, क्योंकि एक बार नोट्स देख लेने से दिमाग में कुछ वर्ड्स पावर आ जाता है और एग्जाम्स में लिखने में फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। तो हम चलते हैं अगले वीडियो में, इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। अगले एक वीडियो में हम Educational Technology का जो फर्स्ट पॉइंट था उसको देखेंगे और फिर उसके बाद एक वीडियो में अप्रोचेस देखेंगे, फिर एक वीडियो में हम टाइप्स ऑफ Educational Technology देखेंगे, ठीक है। तो आप सब साथ हैं मेरे साथ चलेंगे देखने। सपोर्ट चाहिए आपका। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। लाइक कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आ रही हो, चैनल से नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करिए, खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ठीक है। और हाँ, अगले वीडियो को देखना ना भूलें जिसमें हम बात करेंगे Educational Technology के तीनों पॉइंट पर, ठीक है। तो कैसी लगी वीडियो आपको, समझ में आया कि आपको फर्स्ट यूनिट में क्या पढ़ना है? कमेंट में बताइएगा कि पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, समझ में आया कि नहीं आया, और फिर हम वन बाई वन करके देखेंगे। चलिए इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं बच्चों। अ, मैं उम्मीद करता हूं कि आप टेलीग्राम से जुड़ गए होंगे, व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ गए होंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहां से आप जुड़ जाइएगा। और हाँ, इस यूनिट से संबंधित जितने भी वीडियोस बनेंगे उसके भी लिंक यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जहाँ पे हम बात किए हैं किसके बारे में, Educational Technology का फर्स्ट पॉइंट, इसकी मीनिंग क्या होती है, इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसका स्कोप क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। सो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आइए इस वीडियो में चलते हैं, इस वीडियो को हम यहीं खत्म करते हैं। कमेंट में अपनी राय देना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।